Canon M50 Mark II और Canon 200D Mark II दोनों बहुत कंपेरेबल कैमराज है और बहुत सारे लोग सर्च करते हैं Canon M50 Mark II versus 200D Mark II, कौन सा कैमरा बेटर है। कुछ कमेंट्स मुझे भी आए, लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि मुझे ये कमेंट देख के समझ में नहीं आया कि ये जेन्युइन क्वेश्चन है कि लोग मजाक कर रहे हैं, बिकॉज ये कैमरा इतने सिमिलर है तो मेरे हिसाब से बहुत ही ऑब्वियस होना चाहिए कि आपको कौन सा कैमरा खरीदना चाहिए इनमें से। बट बेस्ड ऑन कमेंट्स जो मैंने देखा, मुझे लगा यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूजन है, तो मैं अपनी ओपिनियन यहाँ पर देना चाहूँगा कि दोनों में से यानी M50 Mark II और Canon 200D Mark II में से कौन सा कैमरा बेटर है और आपको कौन सा लेना चाहिए। तो अगर आप लोगों ने कुछ मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं जहां मैं कैमरास को कंपेयर करता हूं, तो आपने नोटिस किया होगा कि वहां पर मैं स्पेक्स पे बहुत ज़्यादा फोकस करता हूं और स्पेक्स रियल वर्ल्ड में आपको कैसे अफेक्ट करते हैं उसकी बात भी करता हूं, क्योंकि सिर्फ स्पेक्स से कोई मतलब नहीं, अगर आप वो स्पेसिफिकेशन या कोई स्पेसिफिक फीचर आप यूज़ नहीं करते तो आप उस कैमरा में उस फीचर को इग्नोर कर सकते हो। लेकिन because Canon M50 Mark II और 200D Mark II इतने सिमिलर कैमराज हैं, तो इस वीडियो को हम थोड़ा सा डिफरेंट अप्रोच में टैकल करेंगे। मैं आपको डेफिनेटली स्पेक्स की बात करूंगा, मेजरली बात करूंगा दो तीन इंपॉर्टेंट स्पेक्स जहां पर M50 Mark II और 200D Mark II में थोड़ा डिफरेंस है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा वो एक डिफरेंस से पूरा डिसीजन मेकिंग प्रोसेस आपका इफेक्ट हो जाता है। और स्पेसिफिकली मेरा जो आंसर रहेगा कि दोनों कैमराज में से कौन सा बेटर कैमरा है, वो ऑनेस्टली बोलूँगा तो सिर्फ एक डिफरेंस पे ही टिका हुआ है। बट आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप उसके अराउंड कॉन्टेक्स्ट नहीं समझोगे कि मैं स्पेसिफिक कैमरा को क्यों रेकमेंड कर रहा हूँ, उसका रीज़न क्या है, तो आपको शायद समझ में नहीं आएगा कि मैं स्पेसिफिक कैमरा को रिकमेंडेशन क्यों दे रहा हूँ। और अगर आप पूरा वीडियो देखे बिना आपने कैमरा लेने का डिसाइड कर लिया, आपने खरीद लिया, तो हो सकता है आपको बेस्ट रिजल्ट नहीं मिले और आप थोड़ा नुकसान खाना पड़े। तो मैं ये नहीं चाहता कि आपका पैसा वेस्ट हो, तो इसलिए वीडियो आप पूरा देखना। मैं अपनी रिकमेंडेशन दूंगा कि मेरे हिसाब से ये कैमरा बेटर है, बट फाइनल चॉइस आपकी है। आप दोनों कैमरास टेक्निकली आप कोई भी कैमरा खरीद सकते हो, दोनों कैमरास काफ़ी सिमिलर है, लेकिन जो एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है उसको एक्नॉलेज करना या उसको अंडरस्टैंड करना जरूरी है ताकि आपका पैसा बर्बाद ना हो। तो स्टार्ट करते हैं कंपैरिजन 200D Mark II और M50 Mark II का। जैसे मैंने बताया दोनों कैमरास काफ़ी सिमिलर हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। बॉडी में थोड़ा डिफरेंस है ऑफकोर्स, because 200D Mark II है DSLR है, M50 Mark II जो है मिररलेस कैमराज है। बट दोनों का प्रोसेसर ऑलमोस्ट सेम है, सेंसर भी सेम है, उसके अंदर ISO रेंज भी सेम है, ऑलमोस्ट सारे ही फीचर जो हैं, मेगापिक्सल काउंट सब कुछ सेम है, except for frames per second, यानी हाई स्पीड फोटोग्राफी में फ्रेम्स पर सेकंड कितने मिलते हैं। तो वहां पर डिफरेंस ये आता है कि M50 Mark II के अंदर एडवर्टाइज्ड है 10 frames per second, 200D Mark II के अंदर एडवर्टाइज है 5 फ्रेम्स पर सेकंड। लेकिन M50 Mark II के अंदर जो 10 फ्रेम्स पर सेकंड एडवर्टाइज होता है वो टेक्निकली सही नहीं है, बिकॉज उसमें ऑटो फोकस नहीं चलता है या ट्रैकिंग ऑटो फोकस नहीं चलता है। तो with tracking auto focus around seven, seven point five frames per second आपको मिलते हैं। तो उसको कंपेयर करके अगर हम देखें तो इतना ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है दोनों कैमराज में। और अगर आपके लिए हाई स्पीड फोटोग्राफी इंपॉर्टेंट ही है, जैसे वाइल्ड लाइफ, कोई वेडिंग में आपको बहुत हाई स्पीड में फोटोज लेने हैं, तो दोनों ही कैमराज I would say इतने अच्छे नहीं है। मैं रेकमेंड करूंगा कोई सोनी का कैमरा खरीदो, इवन एंट्री लेवल भी चलेगा, क्योंकि सोनी के ऑलमोस्ट सारी ए सिक्स थाउजेंड सीरीज में up to eleven frames per second आपको शूट करने को मिल जाता है, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो टेक्निकली मैं बोलूँगा फोटोग्राफी में दोनों ही कैमरा ऑलमोस्ट आइडेंटिकल कैमराज है in terms of features, body definitely थोड़ी सी डिफरेंट है। तो फोटोग्राफी में जो फीचर्स की हमने बात की वो दोनों ऑलमोस्ट आइडेंटिकल फीचर्स हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस जो है फोटोग्राफी में, जो सबसे ज़्यादा लोग जिस पे अटेंशन देते हैं, जिस पे ज़्यादा फोकस करते हैं, वो है ऑटो फोकस पॉइंट्स। तो शायद आपको पता ही होगा कि M fifty Mark two के अंदर 3967 शायद ऑटो फोकस पॉइंट्स है और, अ, 200D Mark two के अंदर सिर्फ 9 ऑटो फोकस पॉइंट्स है। तो टेक्निकली मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन देना चाहूँगा कि टेक्निकली कोई भी मिररलेस कैमरा के अंदर बहुत सारा ऑटो फोकस पॉइंट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा 3000 4000 ऑटो फोकस पॉइंट्स होते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप उन ऑटो फोकस पॉइंट्स को इंडिविजुअली यूज़ कर सकते हो। जनरली उनको एडवर्टाइज या, अ, ग्रुप करके यूज़ करा जाता है। तो एग्जाम्पल के लिए M fifty Mark two के अंदर भले ही three thousand nine hundred, uh, some auto focus points हो, लेकिन जो यूजेबल ऑटो फोकस है वो ऑटो फोकस जोन्स जो है वो है अराउंड 143 और M fifty Mark two के अंदर जो है वो अराउंड 9 ऑटो फोकस पॉइंट्स है फोटोग्राफी में। अब यहाँ पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन सॉल्व करना चाहता हूँ कि जस्ट because किसी एक कैमरा में ऑटो फोकस पॉइंट्स ज़्यादा हैं उसका ये मतलब नहीं होता है कि उसका ऑटो फोकस बेटर भी है। टेक्निकली आप मान लो कोई पैनासोनिक का कैमरा ले लो तो उसके अंदर मिररलेस में स्पेसिफिकली ऑटो फोकस पॉइंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं या कंपेरेबल होते हैं, एटलीस्ट 143 ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन आपको शायद पता ही होगा कि पैनासोनिक का ऑटो फोकस परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। कंपेयर करते हैं सोनी में, सोनी में ज़्यादातर कैमराज में ऑटो फोकस पॉइंट ज़्यादा भी आते हैं, 425 आते हैं कुछ, और उसका ऑटो फोकस परफॉर्मेंस काफ़ी बेस्ट भी होता है, काफ़ी फास्ट भी होता है। तो सिर्फ पॉइंट से फ़र्क नहीं पड़ता, पॉइंट्स के पीछे टेक्नोलॉजी क्या यूज़ हो रही है उस पर फ़र्क पड़ता है। तो अगर बात करें M fifty Mark two और 200D Mark two की फोटोग्राफी मोड में, तो दोनों के अंदर ही ऑटो फोकस पॉइंट्स का डिफरेंस तो आपको क्लियर है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोनों के अंदर ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस चलता है, जो एक फेस डिटेक्ट और कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट का कॉम्बिनेशन है, और दोनों का ऑटो फोकस परफॉर्मेंस आपको बहुत देखने का अच्छा मिलेगा। बट ये डिफरेंस डेफिनेटली है कि 200D Mark two के अंदर because auto focus points बहुत छोटी रेंज में लिमिटेड है, तो आपको थोड़ा सा, अ, एजेस पे फोकस करने में अगर फोटोग्राफी में करना है तो वहाँ पर आपको थोड़ा रिफ्रेमिंग करना पड़ेगा, एकदम एक्यूरेट हो सकता है एजेस पे नहीं मिले। और M fifty Mark two के अंदर आपको ये डिफरेंस जो है वो नहीं देखने को मिलेगा, because technically almost 88% of the view finder जो है उसका कवरेज मिल जाता है आपको ऑटो फोकस के लिए। अब एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस यहाँ पर वापस बताना चाहूँगा कि अगर आप 200D Mark two को लाइव व्यू मोड में यूज़ करते हो फॉर फोटोग्राफी, तो ये डिफरेंस जो है वो हट जाता है, because live view के अंदर दोनों कैमरास के अंदर ही ज़्यादा ज़्यादा या 80% कवरेज वाले ऑटो फोकस पॉइंट्स मिल जाते हैं। पॉइंट्स का एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन नहीं दिया है 200D Mark two के, अ, अंदर टेक्निकली कि कितने ऑटो फोकस पॉइंट्स मिलते हैं मिररलेस मोड में, बट मेरा बहुत ही स्ट्रॉन्ग सस्पिशन ये है कि 200D Mark two और M fifty Mark two exactly same number of auto focus point use करते हैं जब मिररलेस मोड में होते हैं। 200D Mark two obviously D S L R और मिररलेस ऑपरेट कर सकता है, M fifty Mark two जो है वो सिर्फ मिररलेस बॉडी ही है, तो वो सिर्फ मिररलेस, मिररलेस मोड में ही चलेगा। तो मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग सस्पिशन है कि अगर आप लाइव व्यू में फोटोग्राफी करते हो तो आपको ऑटो फोकस का परफॉर्मेंस और ऑटो फोकस पॉइंट्स दोनों ही सेम मिलेंगे। तो photography features की बात कर ली मैंने, मेजर स्पेसिफिकेशन जो सही है, जो कंपेरेबल है, ऑलमोस्ट मैंने बताया जैसे, अ, क्लियर करके कि ऑलमोस्ट सिंपल ही है, दोनों सेम ही कैमराज हैं, बट वीडियो के अंदर थोड़ा सा मेजर डिफरेंस आ जाता है। वापस मैं थोड़ा क्लियर करना चाहूँगा, वीडियो के अंदर बिकॉज आपको पता ही होगा कि कोई भी D S L R camera भी अगर उसको वीडियो बनाने के लिए यूज़ करते हैं तो टेक्निकली वो मिररलेस कैमरा ही हो जाता है। तो यहाँ पर एक और बहुत मेजर डिफरेंस आता है और पॉइंट ऑफ कंफ्यूजन आ जाता है जो बहुत सारे लोग शायद मिस कर जाते हैं जब वो डिसीजन लेना चाहते हैं कि कौन सा कैमरा खरीदना चाहिए। अब मेरे हिसाब से, मैं बहुत इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन दे रहा हूँ यहाँ पर, मेरे हिसाब से दोनों कैमराज वीडियो में एग्जैक्टली सेम है, एग्जैक्टली सेम है। लेकिन बहुत सारे लोग बोलेंगे यार इसमें ऑटो फोकस पॉइंट ज़्यादा है, इसमें ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस चलता है, ये चलता है, वो चलता है। सारी चीज़ें क्लियर करता हूँ, सुन लो बात। तो सबसे पहले बेसिक क्लियर कर लेता हूँ, फ्रेम रेट्स की बात कर लेते हैं। फ्रेम रेट्स दोनों में सेम है, 24 फ्रेम्स पर सेकंड उसमें 4K में और फुल एचडी के सारे फ्रेम रेट सेम है, एक्सेप्ट वन डिफरेंस है कि फॉर सम रीजन जब टू हंड्रेड लॉन्च हुआ था तो फुल एचडी में 24 फ्रेम्स पर सेकंड का ऑप्शन नहीं था, 25 फ्रेम्स पर सेकंड का ऑप्शन था। अब वो बाद में सॉफ्टवेयर से अपडेट हो गया, नहीं पता, लेकिन 4K में 24 एफ पी एस शूट कर सकते हो, फुल एचडी में फॉर सम रीजन 25 फ्रेम सेकंड ही शूट कर सकते हो, 24 नहीं शूट कर सकते। बट अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं तो इंडिया में तो मैं वैसे भी स्पेसिफिकली रिकमेंड करता हूँ कि आप सिनेमैटिक वीडियोस बनाना चाह रहे हो, फिल्म बनाना चाह रहे हो, तो आप 25 फ्रेम्स पर सेकंड पर ही शूट किया करो, बिकॉज पाल स्टैंडर्ड जो इंडिया में चलता है, ब्रॉडकास्ट स्टैंडर्ड, वो 25 फ्रेम्स पर सेकंड का ही है। तो फ्रेम रेट्स की बात कर ली, जैसे मैंने बताया दोनों कैमरास के अंदर ऑलमोस्ट आइडेंटिकली फ्रेम रेट्स हैं एक्सेप्ट फॉर वन डिफरेंस, और दोनों ही कैमरास में 4K भी है और 4K स्पेक्स में अगेन थोड़ा जो लोग कंफ्यूज होते हैं, 4K स्पेक्स दोनों कैमरा की अगेन कंप्लीटली आइडेंटिकल है, बिकॉज 4K में 200D Mark II हो या M50 Mark II हो, दोनों में ही मेजर क्रॉप आता है। अराउंड 1.5x का क्रॉप है अगर आप सिर्फ 4K लेते हो, प्लस अगर आप डिजिटल स्टेबलाइजेशन ऑन करते हो जो दोनों कैमराज में है, तो अराउंड 1.77 टाइम्स का क्रॉप मिलता है आपको। क्रॉप का मतलब जिनको नहीं पता उनको एक बार छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन देता हूं। मान लो आप वीडियो शूट कर रहे हो, आपने फुल एचडी में वीडियो को सेट कर रखा है इस तरीके से। अब आप कैमरा को अगर 4K मोड में स्विच करते हो, 4K मोड में स्विच करते हो, तो वो कुछ ऐसा क्रॉप हो जाता है। अप्रॉक्सीमेटली ये क्रॉप जो दिखा रहा हूँ 1.5 टाइम्स का क्रॉप है। अब मैं वापस दिखाता हूँ 1.77 टाइम्स का क्रॉप। तो यहाँ पर आपको डिफरेंस दिख जाता होगा कि क्रॉप से डिफरेंस क्या आता है जब आप फ्रेमिंग कर रहे हो। अब जिनको नहीं पता, क्रॉप का जो एक सिग्निफिकेंट डिसएडवांटेज ये होता है कि क्रॉप होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन क्रॉप होने से आपको लेंस चॉइसेस में बहुत डिफरेंस आता है। फॉर एग्जांपल आप व्लॉगिंग करना चाहते हो, आपको 4K में व्लॉगिंग करनी है और स्टेबलाइजेशन भी यूज़ करना है, तो आपको इतना वाइड एंगल लेंस लेना पड़ेगा कि जो 18 mm के लिए आपको सब अप्रॉक्सीमेटली 8 mm का लेंस लेना पड़ेगा, और वो या तो बहुत एक्सपेंसिव आ जाएंगे या तो आपको काफ़ी वो बैरल डिस्टॉर्शन वाले लेंसेज मिलेंगे। तो अल्टीमेटली आपकी लेंस चॉइसेस जो है वो बहुत अफेक्ट होती है। और अगर आप वीडियो बना रहे हो, सपोज आप फुल एच डी बना रहे हो, आप बना रहे हो, आप एकदम से 4K में स्विच करते हो और आपकी फ्रेमिंग बार बार चेंज हो जाती है। तो ये है सिग्निफिकेंस क्रॉप होने का। क्रॉप होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन क्रॉप को समझना, उसके अराउंड अपनी चॉइसेस लेना, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो दोनों ही कैमराज में आइडेंटिकल क्रॉप है, दोनों ही में डिजिटल स्टेबलाइजेशन है जैसे मैंने बताया। और सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जहां पर सबसे ज़्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं इस वीडियो में जो ऑटो फोकस पॉइंट्स है। जैसे मैंने बताया, कभी भी आप डीएसएलआर को वीडियो मोड में रखते हो तो उसके अंदर वो मिररलेस टेक्निकली बन जाता है, मिररलेस मोड पे ही वर्क करता है। और जैसा मैंने पहले ही बताया वीडियो की शुरुआत में कि 200D Mark II हो या M50 Mark II हो, दोनों एग्जैक्टली आइडेंटिकल बॉडीज हैं। तो अगर हम ऑटो फोकस पॉइंट्स की बात भी करें तो भी अगेन दोनों कैमराज में सेम ऑटो फोकस पॉइंट्स आपको मिलेंगे वीडियो के अंदर फुल एच डी में, यानी वो 3000 मान लो या 143 मान लो, जो भी आप नंबर आपको सूटेबल लगता है, मेरे हिसाब से 143 is the more accurate number. तो आपको फुल एच डी में दोनों के अंदर यही फीचर देखने को मिलेंगे, यानी dual pixel auto focus in full H D, number of auto focus points जो मैंने बताया दोनों के अंदर चलेंगे। फुल एच डी रेजोल्यूशन में एग्जैक्ट सेम स्पेक्स हैं। तो टेक्निकली फुल एच डी और फोर के के अंदर हमने दोनों में थोड़े स्पेक्स की बात कर ली है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन करना चाहता हूँ फोर के वीडियो के लिए। फोर के वीडियो में जैसे, जैसे मैंने बताया क्रॉप दोनों के अंदर सेम है जो आप यूज़ करना चाहते हो, लेकिन दोनों कैमराज में एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझना ज़रूरी है कि दोनों ही कैमराज में फोर के में ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस नहीं चलता है, सिर्फ कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट ऑटो फोकस चलता है। ठीक है, तो इससे आपका डिफरेंस क्या आता है, आपके लिए सबसे बड़ा एडवांटेज है, आपको समझना जरूरी क्यों है, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल फोर के में आपको क्रॉप आ रहा है, चलो वो तो अपन मैनेज कर सकते हैं, लेकिन फोर के में अगर आप ड्यूअल पिक्सल ऑटो फोकस एक्सपेक्ट कर रहे हो तो वो आपको नहीं मिलता है। कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट जो मिलता है वो इतना एक्यूरेट नहीं है, थोड़ी हंटिंग होती है। तो एकदम अगर आपको फास्ट एकदम अमेजिंग ऑटो फोकस परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहे हो तो दोनों ही कैमराज में फोर के में आपको ये नहीं मिलेगा। तो फुल एच डी के अंदर एक चीज़ जो मैं स्पेसिफाई करना भूल गया कि दोनों ही कैमरास के अंदर फुल एच डी में आपको आई ट्रैकिंग और फेस डिटेक्ट ऑटो फोकस मिलता है और दोनों कैमराज में काफ़ी अच्छा चलता है। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी M fifty mark two को मैं एज दूंगा, बिकॉज टेक्निकली देखा जाए तो two hundred D mark two की जो वीडियो ऑटो फोकस परफॉर्मेंस है वो हम एम फिफ्टी से कंपेयर कर सकते हैं, और एम फिफ्टी भी डिसेंट था, लेकिन M fifty mark two के अंदर ऑटो फोकस की स्पीड और ऑटो फोकस की accuracy specifically around the edges काफ़ी इंप्रूव होकर आई थी। तो हो सकता है आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिले अगर आप दोनों के ऑटो फोकस परफॉर्मेंस को कंपेयर करो। फोर के मैंने जैसा बताया आपको आई डिटेक्ट फेस डिटेक्ट नहीं मिलता है, आपको कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट मिलता है। तो भाई Pixel Matter दोनों कैमरास की स्पेसिफिकेशन आपने बता दी, बिल्कुल सेम टू सेम लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो कौन सा कैमरा लेना चाहिए? M fifty mark two ज़्यादा लेटेस्ट कैमरा है, मैं तो वही कैमरा ले लेता हूँ। रुको रुको, पूरा वीडियो देख लो, समझ लो, उसके बाद डिसीजन लेना। जो मैंने शुरुआत में वीडियो के बताया था कि मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताऊंगा जिससे मेरा पर्सनल जो है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस अफेक्ट हुआ है, आपका भी होगा। वो पॉइंट की बात करते हैं, और वो पॉइंट है या सबसे इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशन है इज द माउंट. तो माउंट जिन लोगों को नहीं पता, कैमरा बॉडी में जहां पर हम लेंस को माउंट करते हैं उसे कहते हैं माउंट। तो दोनों कैमरास के अंदर जो माउंट है वो डिफरेंट है और that makes all the difference. तो Canon 200D Mark II जो है वो है डीएसएलआर, उसके अंदर है ई एफ माउंट, और जो M fifty Mark two है वो है मिररलेस बॉडी, तो उसके अंदर है ई एफ एम माउंट। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसका सिग्निफिकेंस आपको नहीं पता या आपको माउंट जहाँ जनरली समझ नहीं आता है तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ पूरा, यहाँ पे कहीं मैं डाल दूंगा, सारी details उसके अंदर एक्सप्लेन की थी। तो ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो देख लेना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो माउंट्स का जो एक्सप्लेनेशन है उसको एक एग्जाम्पल देके आपको समझाता हूँ। लेट्स से आपको एक गाड़ी खरीदनी है, ठीक है, आपको कार खरीदनी है और आपको पता है कि एक बहुत अच्छी गाड़ी है शेवरोले, जो इंडिया में कुछ साल पहले तक आती थी। आप कार खरीदने गए, लेकिन आपको पता चला कि वो कार कंपनी एक साल में इंडिया छोड़ के जा रही है। उसको पता करने के बाद या ये information लेने के बाद क्या आप वो कार खरीदोगे?
अगर आप थोड़े भी स्मार्ट हो, थोड़ा कॉमन सेंस है, तो यूजुअली आप कार नहीं खरीदोगे, बिकॉज आपको पता है कार खरीदना आसान है, लेकिन कार को मेंटेन करना, उसके स्पेयर पार्ट्स ढूंढना, उसके क्वालिफाइड मैकेनिक्स ढूंढना, उसकी रीसेल ढूंढना, उसके कुछ भी अगर सर्विसिंग करानी है, वो सब नेटवर्क ऑफ सर्विसेज अगर नहीं होती है तो कार का सिग्निफिकेंस नहीं होता है। तो इसी एग्जाम्पल को एक्सपैंड करते हैं कैमरा वर्ल्ड के अंदर। तो जब कंपनीज डीएसएलआर कैमरास बना रही थी तो सबका एक एक स्पेसिफिक माउंट था। जब सोनी डीएसएलआर बनाती थी तो उनका ए माउंट था, कैनन का तो ई एफ था, और बाकी कंपनीज का भी अलग अलग माउंट था। फिर जब उन्होंने देखा कि मिररलेस कैमरास बहुत पॉपुलर हो रहे हैं तो उन्होंने सोचा क्यों ना मिररलेस कैमरास या मिररलेस माउंट बनाया जाए, मिररलेस सिस्टम बनाया जाए। तो सारी कंपनीज ने धीरे धीरे ट्रांजिशन करना शुरू किया मिररलेस बॉडीज पे। तो मेरे हिसाब से सबसे पहली जो कंपनी थी जिसने ट्रांजिशन किया था मिररलेस बॉडीज में सबसे इफेक्टिवली, वो थी सोनी। सोनी पहले ए फाइव थाउजेंड सीरीज बनाती थी और एक डी एस एल आर रेंज के कैमराज बनाती थी, लेकिन जब उन्होंने अपने ए सिक्स थाउजेंड सीरीज को लॉन्च किया तो उन्होंने ई माउंट को इंट्रोड्यूस किया था साथ में। तो उसके साथ में उनके सारे कैमरा अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ ई माउंट पे बेस्ड हैं। उनके A six thousand series E mount पे हैं, उनके एफ एक्स सीरीज यानी सिनेमा लाइन के कैमरा जो हैं जो हॉलीवुड मूवी प्रोडक्शन के लिए बने हैं वो भी ई माउंट पे है, और उनके फुल फ्रेम सीरीज भी सारे ई माउंट पे हैं। A seven, A seven S, A seven R, A nine और ए वन, सारे कैमराज का एक ही माउंट है। इससे फ़ायदा क्या होता है कि लेंसेज की जो चॉइसेस हैं, कोई भी कैमरा आप रखोगे, सोनी का कोई भी लेंस उठाओगे उस पर आप लगा सकते हो। अब जब कैनन और निकॉन ने देखा कि मिररलेस में ट्रांजिशन करना है तो दोनों ने ही एक नया टाइप का माउंट इन्वेंट किया। निकॉन ने जो माउंट इन्वेंट किया था वो मैं भूल गया उसका नाम, लेकिन जो कैनन ने इन्वेंट किया था वो था ई एफ एम माउंट। अब दिक्कत यह हुई कि मेरे ख्याल से, ये मेरा अजम्पशन है कि दोनों कैमरा कंपनीज ने जब देखा कि मिररलेस बॉडी उन्होंने बनाई है तो उन्हें कुछ ना कुछ गलती लगी उनके दोनों नए माउंट्स में। तो निकॉन ने क्या किया, उनका जो माउंट था, जो पुराना वाला माउंट था, उसको डिसकंटिन्यू कर दिया और एक कंप्लीटली नया माउंट बनाया जो था जेड माउंट, जो निकॉन के सारे नए जेड सीरीज कैमराज में आता है, वो है उनका नया माउंट। और उन्होंने कह भी दिया है कि जितने भी उनके नए जेड सीरीज के कैमरा आएंगे वो सिर्फ और सिर्फ जेड माउंट पे बेस्ड हैं और रहेंगे। फॉर एग्जांपल जेड फिफ्टी लो, जेड फाइव, जेड सिक्स, जो भी कैमराज हैं वो सब और सब जेड माउंट पे बेस्ड हैं। अब कैनन ने रियलाइज़ किया कि उनके माउंट में थोड़ी सी दिक्कत है, इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता है, तो उन्होंने नया माउंट बनाया जो है आर एफ माउंट, जो उनकी फुल फ्रेम बॉडीज में आता है, लेकिन उन्होंने ई एफ एम माउंट को डिसकंटिन्यू नहीं किया। तो इस टाइम पे कैनन ही ऐसी कैमरा कंपनी है जो मिररलेस के अंदर दो अलग अलग माउंट्स लेके काम कर रही है। तो इससे सबसे घूम फिर के सारी कहानी से आपको क्या फ़र्क पड़ता है? तो फ़र्क ये पड़ता है कि मेरा अजम्पशन है कि ई एफ एम माउंट का जो फ्यूचर है वो थोड़ा सा डाइसी है, थोड़ा अनडिसाइडेड है, या मुझे नहीं लगता कि कैनन कंपनी उसको बहुत टाइम तक सपोर्ट करेगी। आउटराइट हो सकता है बंद कर दे, हो सकता है उसके लिए लेंसेज ना बनाए, हो सकता है कुछ नहीं करे, और वो सारा का सारा फोकस आर एफ माउंट पे दे देगी। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कैनन ने खुद कहा है कि वो सिर्फ और सिर्फ आर एफ माउंट पे फोकस कर रही है, वो ई एफ के लेंसेज भी नहीं बना रही है और ई एफ एम के भी लेंसेज नहीं बना रही है। तो घूम फिर के अब आपका सिग्निफिकेंस क्या है? मान लो आपने आज M50 Mark II ले लिया, आपके पास में आया ई एफ एम माउंट, अब आपको यूज़ करने हैं कुछ लेंसेज, तो आपके पास दो चॉइसेस है, या तो दस बारह हज़ार रुपये ऊपर लेके एक अडेप्टर खरीदो और फिर ई एफ माउंट के लेंसेज खरीदो, ठीक है, या तो उसके साथ में जो नेटिव लेंसेज आते हैं यानी ई एफ एम के लेंसेज उसको खरीदो, जो कि महंगे भी हैं और जिनका फ्यूचर भी थोड़ा डाइसी है। तो अब इन दोनों सारे फैक्टर्स को जो मैंने बताया कि आपको जो लेंस यूज़ करने हैं उसका सिग्निफिकेंस क्या है, उसकी लाइफ क्या है, अब आप सिंपल एक सवाल का जवाब दो। सवाल यह है कि अगर 200D Mark II और M50 Mark II के अंदर एग्जैक्टली सेम स्पेसिफिकेशंस है, एक छोटे मोटे डिफरेंस को छोड़ के, तो M50 Mark II लेकर उस पर बारह हज़ार का अडेप्टर लगाकर फिर ई एफ माउंट के लेंसेज लगाने का क्या कोई सेंस बनता है?
कोई सेंस है इस बात की?
तो मेरे हिसाब से चॉइस बहुत ही क्लियर है, क्योंकि हमें किसी भी कैमरा के अंदर बहुत सिग्निफिकेंट एडवांटेज नहीं मिल रहा है, और टेक्निकली कहा जाए तो M50 Mark II के अंदर डिसएडवांटेज मिल रहा है, क्योंकि हमें लेंसेज खरीदने तो एक्सपेंसिव है, प्लस लेंसेज का फ्यूचर भी पता नहीं है, प्लस अगर ई एफ लेंसेज यूज करने हैं तो अडेप्टर में भी खर्चा करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से दोनों कैमरास के अंदर अगर मैं आज कैमरा में इन्वेस्ट करना चाहूँगा तो मैं खरीदूंगा 200D Mark II, और ये मेरा पर्सनल चॉइस है। अब आपको हो सकता है M50 Mark II से प्यार हो, आपको नया कैमरा पसंद हो कि नया मैं तो नया मिररलेस बॉडी लूंगा, दैट इज़ कंप्लीटली फाइन, आप ले सकते हो। मैं जिस बिकॉज मैं डिसीजन ले रहा हूँ इसका ये मतलब नहीं कि आपको भी वो डिसीजन लेना है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा जो आपका पैसा बचाने में आपको बहुत हेल्प करेगी, कि अगर आप M50 Mark II लेते हो तो उसके साथ में आप कोई भी ई एफ एम माउंट का लेंस मत खरीदना, सिंपली बॉडी खरीदो और एडेप्टर खरीद लो, उसके बाद ई एफ लेंसेज लेके उस पर लगाकर यूज़ करो। क्योंकि मान लो अगर मैं गलत हुआ और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आई कोई भी लेंस लेने में, तो आपका कोई नुकसान नहीं हुआ, ठीक है, आप ई एफ माउंट के लेंसेज यूज़ कर रहे हो। लेकिन अगर मैं सही हुआ और ई एफ एम माउंट का फ्यूचर डाइसी है, कंपनी ने बोला कि हम नहीं बनाएंगे या ये बॉडी डिसकंटिन्यू कर देंगे, तो आपका जो लेंसेज का खर्चा है वो वेस्ट नहीं जाएगा, क्योंकि ई एफ एन जो लेंसेज हैं हमारे जो डी एस एल आर के लेंसेज हैं उसको आप फ्यूचर में आर एफ बॉडी पे भी लगाकर यूज़ कर सकते हो सिर्फ एक अडेप्टर के साथ में। तो यहाँ पर आपका पैसा बच जाएगा और आपके लिए सेफ बेस्ट रहेगी कि आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं हुआ या वेस्ट नहीं हुआ। अब पर्सनली मेरा तो चॉइस जैसे मैंने बताया कि 200D Mark II पे ही है, ज़्यादा इंटरेस्टिंग कैमरा है या परफेक्टली सेफ रहूँगा, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, मुझे वरी नहीं करना पड़ेगा कि क्या मेरे कैमरा की बॉडी जो है वो ऑब्सोलीट हो जाएगी। बट आपकी चॉइस है, अगर आपको मिररलेस पसंद है तो आप M50 Mark II में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो 200D Mark II और M50 को तो मैंने कंपेयर कर लिया, लेकिन अगर M50 Mark II और A6400 को कंपेयर किया जाए तो kaunsa camera बेटर है, तो उसके लिए मेरा ये वाला वीडियो देख लो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो।